हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? I am CA Veena Desai और हम लोग पढ़ रहे हैं ACCA F5 performance management. जो चैप्टर हम कर रहे हैं वो है चैप्टर नंबर 10 बजटिंग। सो बजटिंग में प्रीवियस लेक्चर में हमने अप्रोचेस देखे थे कि वेरियस अप्रोचेस टुवर्ड्स बजटिंग, मतलब हम बजट बनाने के लिए कौन सा अप्रोच यूज कर रहे हैं। सो वेरियस अप्रोचेस देखे थे जैसे टॉप डाउन, बॉटम अप यानी imposed budget, participatory budget, zero based budgeting, incremental budget, activity based budgeting, feed forward, uh, control budget, इसके अलावा हमने देखा था रोलिंग बजट। तो ये वेरियस अप्रोचेस देखे थे। अब ये सारे बजट्स हम बना सकते हैं। हमने ये भी देख लिया था कि कौन सी इंडस्ट्री के लिए कौन सा बजट ज़्यादा सूटेबल रहता है। अब हम ये देख रहे हैं कि जब हमें ये सारे बजट्स बनाने होते हैं, चाहे हमें पार्टिसिपेटरी बजट बनाना हो, चाहे इम्पोज्ड बजट बनाना हो, चाहे जीरो बेस्ड बजटिंग करनी हो, activity based budget, feed forward, ये सब कुछ भी हमें किसी भी तरह का बजट बनाना हो, किस तरह से ये बजट बनाएँगे। बजट बनाने के लिए हमें इंफॉर्मेशन चाहिए। सो, वो इंफॉर्मेशन कहाँ से आएगी, किस किस तरह की इंफॉर्मेशन चाहिए, आइए देखते हैं। So budgeting requires a great deal of information that can be drawn from many sources. अब हम अगर बजट बनाएँगे तो हमें इंफॉर्मेशन की रिक्वायरमेंट होगी। विदाउट इंफॉर्मेशन हम बजट नहीं बना सकते। सो, बजट बनाने के लिए हमें इंफॉर्मेशन चाहिए। कहाँ कहाँ से ये, अ, इंफॉर्मेशन हमें मिलेगी। तो सबसे पहले तो जो हमें, अ, इंफॉर्मेशन चाहिए होती है वो हमें कहाँ से मिलती है, हमारी ही कंपनी के, हमारी ही ऑर्गेनाइजेशन के इंटरनल सोर्सेज से मिलती है। अब इंटरनल सोर्सेज दो सोर्सेज रहते हैं, इंटरनल, एक्सटर्नल। इंटरनल सोर्सेज से हमें क्या-क्या इंफॉर्मेशन मिल सकती है। सो इंटरनल सोर्सेज से सबसे पहले तो हम का-, क्या देख सकते हैं, प्रीवियस ईयर के एक्चुअल रिजल्ट्स। प्रीवियस ईयर का क्या बजट रहा है, प्रीवियस ईयर में क्या हमने एक्चुअल रिजल्ट्स आए हैं। हम ये एक बहुत ही बड़ा सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन होता है हमारे पास कि हमें, हमने कितना टारगेट्स अचीव किए हैं, कितना वेरिएशन है। तो जो फर्स्ट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन होता है वो होता है प्रीवियस ईयर्स एक्चुअल रिजल्ट्स, क्योंकि प्रीवियस ईयर के रिजल्ट्स जब हमारे पास डेटा अवेलेबल होता है, अ, जितने भी पे-, पिछले सालों के डेटा है उनके बेसिस पर हम, अ, आगे की और इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं और आगे के ईयर्स के बजट बनाने में हम उसे यूज करते हैं। जैसे इंक्रीमेंटल बजट, ये तो पूरा का पूरा ही हमारे प्रीवियस ईयर के एक्चुअल रिजल्ट्स पर डिपेंड करता है। Then other internal sources which may include managers knowledge concerning the state of repair of fixed assets, training needs of staff, long term requirements of individual customers etcetera. Other internal sources क्या हो गया, मैनेजर्स, जो अलग-अलग डिपार्टमेंट के मैनेजर्स हैं उनका नॉलेज। तो देखिए मैनेजर्स का नॉलेज है, उनको मालूम है कि जो फिक्स्ड एसेट्स है कब उनका रिपेयर कराना है, उनका मेंटेनेंस कराना है, तो ये सारे उसके बेसिस पर हम रिपेयर एंड मेंटेनेंस का बजट बना सकते हैं। या जो एचआर मैनेजर है उन्हें मालूम है कि क्या स्टाफ की नीड्स है, क्या के, किस तरह से उन्हें मोटिवेट किया जा सकता है, क्या क्या हम उन्हें अभी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करा रहे हैं और क्या और फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करानी है हमें, किस किस स्टाफ के रिक्रूटमेंट की ज़रूरत है, या फिर हमारी लॉन्ग टर्म रिक्वायरमेंट क्या आने वाली है, या जो हमारे कस्टमर्स है उन कस्टमर्स की क्या नीड है। तो ये सारी इंफॉर्मेशन हमें कहाँ से मिलती है? उन मैनेजर्स से मिलती है जो इनसे डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में होते हैं। ओके, सो ये एक बहुत बड़ा सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है हमारे पास मैनेजर्स के knowledge. Then estimate cost of new products using methods such as work study techniques, technical estimate. अब देखिए बजट बना रहे हैं, न्यू प्रोडक्ट आप लॉन्च कर रहे हैं, अब न्यू प्रोडक्ट लॉन्च कर रहे हैं आने वाले टाइम में, फर्स्ट टाइम आप प्रोडक्ट बना रहे हैं तो हमारे पास उस प्रोडक्ट का कोई प्रीवियस डाटा तो अवेलेबल नहीं है। फिर हम कैसे पता लगाएँगे कि उस प्रोडक्ट को जब आगे के ईयर्स में हम लॉन्च कर रहे हैं उसकी क्या कॉस्ट आएगी। तो उसकी कॉस्ट के लिए हम क्या करते हैं, वर्क स्टडी टेक्निक्स या फिर टेक्निकल एस्टिमेट्स बेसिस बनाते हैं इंफॉर्मेशन के लिए। तो हमारे एक्सपर्ट्स हम अपॉइंट करते हैं, वो एक्सपर्ट्स आते हैं, वो देखते हैं उस, उस प्रोडक्ट के लिए कि उस प्रोडक्ट के आने वाले कमिंग ईयर्स में उस प्रोडक्ट पर क्या-क्या कॉस्ट लगने वाली है। सो, ये जो हमने स्टडी की, टेक्निकल एक्सपर्ट्स आए, उन एक्सपर्ट्स ने टेक्निकली हमें बताया कि इस, इस प्रोडक्ट के बनाने में ये ये पार्ट्स लगेंगे, ये ये खर्चा आएगा, ठीक है, और उसके हिसाब से हमने उसकी कॉस्ट शीट तैयार करी किसी नए प्रोडक्ट की। तो ये हमारे पास एक सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन होता है फॉर बजट। नेक्स्ट बजट के लिए जो है वो है स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स। अब स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स हमने F2 में भी पढ़ा था, पेपर F2 में हमारा पूरा एक चैप्टर था स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स पर, उसमें हमने पूरी फोरकास्टिंग टेक्निक्स देखी थी कि किस तरह से हम सेल्स की फोरकास्ट कर सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे टेक्निक्स देखी थी, हाई लो मेथड देखा था, रिग्रेशन एनालिसिस, कोरिलेशन, बहुत सारी टेक्निक्स देखी थी हमने। तो ये सारी टेक्निक्स यूज करके हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि आने वाले टाइम पीरियड पे क्या हमारी सेल्स होने वाली है, ठीक है, आ, क्या सेल्स होने वाली है, कि, किस किस प्रोडक्ट पे क्या कॉस्ट आ सकती है। तो ये सारी चीज़ें हम कहाँ से पता लगा सकते हैं, कुछ स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स होती है जिसके बेसिस पर हम आ, पता लगा सकते हैं, फोरकास्ट कर सकते हैं। Then models such as EOQ model may be used to forecast optimal inventory levels. EOQ model आप लोगों को सबको अच्छे से मालूम है। What is EOQ? Economic order quantity. वह क्वांटिटी ऑर्डर प्लेस करना जिस पर हमारी ओवरऑल कॉस्ट कम हो। ओवरऑल कॉस्ट में परचेज कॉस्ट तो खैर आपकी फिक्स रहती है, इसमें कौन सी कॉस्ट आ जाती है? Ordering cost and carrying cost. तो ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट दोनों का सम टोटल मिनिमम हो, वो पॉइंट हमारा EOQ कहलाता है। तो उससे हम पता कर सकते हैं कि हमारा कितना ऑप्टिमम लेवल इन्वेंट्री का रहेगा जो अभी ऑर्डर प्लेस करना है। वेरियस अदर टेक्निक से हम पता लगा सकते हैं कि हमें कितना अपना इन्वेंट्री का लेवल मेंटेन करना है।
सो, ये मॉडल्स हम यूज़ करके फोरकास्ट कर सकते हैं कि हमें कितने इन्वेंट्री का लेवल रखना है, कितना हमारी इस पर एक्सपेंडिचर होने वाला है। ये तो सारे हो गए इंटरनल सोर्स, जो इन सब की इंफॉर्मेशन हमारे इंटरनल सोर्स से मिलेगी और एक्सपर्ट्स से मिलेगी। अब कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन होती है बजट बनाने के लिए जिसके लिए हमें एक्सटर्नल सोर्स की जरूरत पड़ती है, क्योंकि देखिए मैक्रो इकोनॉमिक फैक्टर्स जो होते हैं वो भी हमारे बजट पर बहुत इम्पैक्ट डालते हैं। तो एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन में include suppliers price list, estimates of inflation, exchange rate movements, strategic analysis of the economic environment. मतलब हम जो बजट बना रहे हैं उसमें हमारे जो कॉस्ट है, सप्लायर से जो मटेरियल आ रहा है उसकी प्राइस लिस्ट, यहाँ से हम अपना पता लगा सकते हैं कि आने वाले टाइम पीरियड पर हमारा मटेरियल पर कितना एक्सपेंडिचर होने वाला है, कितना हमें मटेरियल का बजट बनाना है। इन्फ्लेशन का ट्रेंड देखेंगे, अगर हमारा इंपोर्ट एक्सपोर्ट का भी काम है तो जो काम हमारा फॉरेन करेंसी में होता है तो एक्सचेंज रेट का मूवमेंट देखेंगे, उसके अकॉर्डिंग हम अपने जो मूवमेंट में जो चेंजेस आ रहा है, जो वेरिएशंस आ रहे हैं, उन्हें हम अपने बजट में इंकॉर्पोरेट या उसके लिए एक प्रोविजन बजट में रखेंगे। इकोनॉमिक एनवायरनमेंट जो है उसका स्ट्रेटेजिकली एनालिसिस करेंगे कि फ्यूचर में हमारे प्रोडक्ट की कैसी डिमांड होने वाली है, अगर पर्टिकुलर पॉलिसी में चेंज होता है या क्या गवर्नमेंट की पॉलिसी से उसके चेंजेस की वजह से हमारे प्रोडक्ट की डिमांड में या कॉस्ट में, रेवेन्यू पर किस पर क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है, ये सारी इंफॉर्मेशन से हम अपने बजट को तैयार कर दें। ओके, सो ये थी इंफॉर्मेशन फॉर बजटिंग। बजट के लिए इंफॉर्मेशन चाहिए तो मेन सोर्स रहता है इंटरनल, और एक्सटर्नल के लिए हम एक्सटर्नल सोर्स यूज करते हैं जैसे सप्लायर्स का data, inflation, macro economic level के जितने भी फैक्टर्स हैं जैसे inflation, exchange rate, other economic environment, उन सब का स्ट्रेटेजिक एनालिसिस करके हम इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं। Okay, now change factors impacting budget. अभी हमने देखा कि जो एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं उन सब के जो, जो भी एक्सटर्नल फैक्टर्स के से हम इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं अपने बजट बनाने के लिए। अब अगर उन एक्सटर्नल फैक्टर्स में कोई भी तरह का चेंज आ रहा है तो हमारे बजट पर क्या असर होता है। तो देखिए सबसे पहले तो हम देख रहे हैं पॉलिटिकल चेंज। पॉलिटिकल चेंज, अब पॉलिटिकल चेंज की वजह से क्या है, देखिए अलग अलग गवर्नमेंट्स आती है, उनकी अपनी अलग अलग पॉलिसीज रहती है। तो अब गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज हैं, जैसे ही उन पॉलिसीज में चेंज होता है उनका डायरेक्ट इम्पैक्ट हमारे बजट पे पड़ता है, हमारे ऑर्गेनाइजेशन के वर्क वर्क कल्चर पर पड़ता है। कैसे देखिए, अब देखिए अगर गवर्नमेंट ने सपोज पेट्रोल डीजल की कॉस्ट इंक्रीज कर दी, मेन काम हमारा ट्रांसपोर्टेशन का है, तो क्या होगा, अगर जैसे ही पेट्रोल डीजल की प्राइस इंक्रीज हुई, हमारे सीधे से हमारे बिजनेस पर असर पड़ता है, क्योंकि उसके बाद इन्फ्लेशन ऊपर जाता है, इन्फ्लेशन बढ़ता है और जो हम हमारे पास गुड्स आ रहे हैं, मटेरियल आ रहा है या अदर दूसरे जो कॉस्ट है वो सारी कॉस्ट इंक्रीज हो जाती है। जैसे ही ये सब कॉस्ट इंक्रीज होगी, आपकी, आपको अपनी सेलिंग प्राइस इंक्रीज करनी पड़ेगी। ओवरऑल एनवायरनमेंट में क्या होता है, मैक्रो इकोनॉमिक लेवल पर इन्फ्लेशन इंक्रीज हो जाता है। या जैसे गवर्नमेंट ने किसी प्रोडक्ट पर जीएसटी, जैसे GST goods and service tax India में चलता है, या अदर इनडायरेक्ट टैक्सेस, उनकी रेट्स इंक्रीज कर दी, तो उसका सीधा असर हमारे बजट, हमारे डिमांड पर, सब पर पड़ता है। तो या फिर गवर्नमेंट ने हमारे इंपोर्ट एक्सपोर्ट पॉलिसी है उसमें चेंजेस कर दिया, या तो उन्होंने किसी प्रोडक्ट के एक्सपोर्ट को इंक्रीज करने के लिए उस पर सब्सिडी दे दी, तो डायरेक्ट इम्पैक्ट हमारे प्रोडक्ट्स पर पड़ेगा। अगर हमारा उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट में हमारी डीलिंग होती है तो सब्सिडी दे दी तो हमारे प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ेगी, हमारा बजट अच्छा हो जाएगा। या किसी के इंपोर्ट को रेस्ट्रिक्ट कर दिया तो उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट हमारे बजट पे पड़ेगा। तो ये कुछ चेंजेस हैं जो गवर्नमेंट की पॉलिसी में जैसे ही चेंजेस आते हैं तो उसका सीधा असर हमारे ऑर्गेनाइजेशन पे पड़ता है और हमारे बजट पे पड़ता है। सो, बजट को इम्पैक्ट करने वाला फर्स्ट जो फैक्टर है that is political change. A change in government policy, for example fiscal policy, may affect the demand for an organization's product. Okay, जैसे सीधे से हमने बता दिया, अगर उन्होंने सपोज इनडायरेक्ट टैक्स की रेट बढ़ा दी तो क्या होगा, जैसे ही रेट बढ़ाएंगे हमारी प्रोडक्ट की प्राइस बढ़ जाएगी सीधे से हमारे, और प्राइस बढ़ते ही, प्राइस और डिमांड, लॉ ऑफ डिमांड आप सब जानते हैं, जैसे ही प्राइस बढ़ेगी डिमांड डाउन हो जाएगी। या फिर कॉस्ट अगर हम रिड्यूस नहीं कर पा रहे हैं तो और हम वही सेलिंग प्राइस रखेंगे तो हमारा प्रॉफिट मार्जिन कम हो जाएगा, तो ये हमारे प्रोडक्ट की डिमांड को असर करेगा। इंपोर्ट एक्सपोर्ट की पॉलिसी में चेंज होते ही क्या होगा, सीधे से हमारे प्रोडक्ट की प्राइसिंग पॉलिसी और उसके डिमांड पर असर आएगा। सो, ये रहा हमारा पॉलिटिकल चेंज का इफेक्ट। तो demand for an organisation's product and और the cost incurred in providing them, ठीक है, दोनों पर इंपैक्ट आ सकता है। Any such changes will affect both short term and long term planning. This is one reason why planning is a continuous process. So किसी भी प्रोडक्ट की डिमांड इंक्रीज हुई या कॉस्ट इंक्रीज हुई, अगर मैंने जैसे बताया पेट्रोल डीजल की प्राइस इंक्रीज होते ही जो हम मटेरियल मंगवा रहे हैं या जो हमारे अदर एक्सपेंडिचर्स हो रहे हैं वो सारी सबकी कॉस्ट इंक्रीज हो जाएगी, और कॉस्ट इंक्रीज होते ही या तो हमारा प्रॉफिट मार्जिन कम होगा या हमें सेलिंग प्राइस इंक्रीज करनी पड़ेगी। तो जो हमने प्लानिंग कर रखी है उस प्लानिंग पर सीधे से इंपैक्ट पड़ता है पॉलिटिकल चेंजेस का। तो हमें क्या करना पड़ता है, उन चेंजेस की वजह से अपने बजट को कंटिन्यूसली इंप्रूव करते रहना पड़ता है। देन ये तो था first factor political change. Second factor देखते हैं सोशल चेंज। अब what is social change?
Changes in social responsibilities and people's attitude towards them affect every organization. कैसे? देखिए, अब सपोज, uh, हमारा बिजनेस है कोल्ड ड्रिंक्स का, ओके, कोल्ड ड्रिंक्स का है। अब अभी हमारा बिजनेस चल रहा है। अब अगर, अ, लोगों में क्या होता है कि थोड़ा सा लोग अगर, अ, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज आ रही है, मतलब, अ, हेल्थ कॉन्शियस हो रहे हैं, ओके, लोग अगर हेल्थ कॉन्शियस हो रहे हैं तो उन्होंने क्या किया, अपना कोल्ड ड्रिंक्स की वजह से other soft drinks, for example local soft drinks पर अगर वो आ गए, हेल्दी सॉफ्ट ड्रिंक्स पर आ गए, तो इससे क्या होगा, हमारे बिजनेस पर डायरेक्टली इम्पैक्ट आएगा। या फिर अभी अगर हमारा कोई ऐसा बिजनेस है जो, अ, लोगों में अगर जैसे चेंज आ गया, उनके सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी या उनके एटीट्यूड में चेंज आ गया कि हमें अब प्रोडक्ट्स जो लेने वो सारे इको फ्रेंडली प्रोडक्ट्स लेने, ठीक है, तो, अ, एनवायरमेंटल फ्रेंडली प्रोडक्ट्स लेने, तो इस, वो क्या करेंगे, ह-, हमारा प्रोडक्ट अगर इको फ्रेंडली नहीं है तो सीधे हमारी डिमांड पर असर आ जाएगा। या फिर अगर हमारा प्रोडक्ट इको फ्रेंडली है तो क्या होगा, हमारी प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ जाएगी। और जो भी है, लोगों के जो एटीट्यूड में चेंज आ रहा है, इसकी वजह से हमें अपने बजट में भी चेंजेस करने पड़ेंगे। Okay, so changes in social responsibilities and people's attitude towards them affect every organization. तो अगर आपने रिसेंट ईयर में देखा होगा तो लोग बहुत सारे, अ, at least in India, not only in India, in, uh, world wide, बहुत से लोग अब इको फ्रेंडली प्रोडक्ट्स और हेल्थ कॉन्शियस प्रोडक्ट की तरफ, अ, मुड़ रहे हैं, उनकी तरफ उनका अफेक्शन हो रहा है। तो इसकी वजह से जो कोल्ड ड्रिंक्स और अदर जो, जो प्रोडक्ट्स हैं जो हेल्थ कॉन्शियस नहीं है, उनकी डिमांड में थोड़ा सा फॉ-, फॉल आ रहा है। तो ये, अ, हर ऑर्गेनाइजेशन का, और साथ में जो फ्रे-, जो हेल्थ कॉन्शियस प्रोडक्ट्स हैं अभी वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रहे हैं, ओके, जो इम्यूनिटी बूस्टर्स प्रोडक्ट्स हैं। तो इस तरह से अगर लोगों के में चेंजेस आते हैं, उनके एटीट्यूड में चेंज आते हैं, तो हमारे वो चेंजेस की वजह से भी हमारे प्रोडक्ट की डिमांड में चेंज आते हैं और हमें अपने बजट में चेंज करना पड़ता है। So changes in social responsibilities, people's attitude toward them affect every organization. In recent years, there has been much more concern about social responsibilities, some of which are now recognized by law. All of these factors may impinge on the plans of the organization. तो इन सब की वजह से हमारा जो ऑर्गेनाइजेशन का बजट है, कोई भी चेंज आएगा हमें अपने ऑर्गेनाइजेशन के बजट में चेंज करना पड़ेगा। देन इकोनॉमिक चेंज। अब इकोनॉमिक चेंज आ रहा है, इन्फ्लेशन चल रहा है, रिसेशन चल रहा है, बूम आ रहा है, या फिर आपका डाउनफॉल आ रहा है, किसी भी तरह का, अ, इकोनॉमिक फैक्टर्स में चेंजेस आ रहे हैं, तो इसका सीधा इम्पैक्ट हमारे ऑर्गेनाइजेशन पे पड़ता है और हमने ऑर्गेनाइजेशन का जो बजट बनाया उसमें भी हमें चेंजेस करने पड़ते हैं। इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है अभी की जो हमारी सिचुएशन चल रही है, अभी कोरोना टाइम चल रहा है और कोरोना टाइम में क्या हुआ है, अधिकतर, कंट्रीज़ में, अधिकतर सिटीज़ में लॉकडाउन रहा है, जिसकी वजह से क्या हुआ, बहुत ही ज़्यादा सारे आ, कुछ कुछ सेक्टर्स तो काफ़ी बूम कर गए, जैसे हेल्थ इंडस्ट्री देखेंगे तो, और ये जो वैक्सीनेशन की है, मेडिकल इंडस्ट्रीज है यहाँ, या फिर ऑनलाइन जो क्लासेस का था, पूरा डिजिटल जो था वो ज़रूर बूम किया है, लेकिन बहुत सारे सेक्टर्स ऐसे रहे जिन पे बुरी तरह से डाउनफॉल आया। जैसे टूरिज्म देखेंगे, ट्रांसपोर्टेशन देखेंगे, होटल इंडस्ट्रीज देखेंगे, अदर मैन्युफैक्चरिंग एसेंशियल गुड्स को छोड़ के अदर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स देखेंगे, तो इन सब में ज़बरदस्त रिसेशन आया है। तो अगर हम लोगों ने पूरे ईयर का बजट पहले से ही बना के रखा हुआ है और उसके बाद अगर लॉकडाउन लग गया, ओके, और इन सारे सेक्टर्स में लॉकडाउन लगने की वजह से काम नहीं हुआ और अनएम्प्लॉयमेंट आया है, और इन सब की वजह से क्या हुआ है, आ, हमारे डिमांड में फॉल आ गया, कॉस्ट इंक्रीज हो गई, पेट्रोल डीजल्स की प्राइसेस बहुत हाई हो गई। ये सब हम इंडिया की बात करें, बट ये not only in India, all over the world ऐसा रहा है कि रिसेशन चला है अभी, और सब जगह अगर आप देखेंगे कि जो हमारी ग्रोथ रेट है वो सब जगह पर डाउन हो गई है, ठीक है। तो इन सब का असर किस पर पड़ेगा, हमने जो बजट कर रखा है, बजट प्लानिंग है, उन सब पर पड़ता है, और हमें अपने बजट को वापस इन सब पॉइंट्स को इनकॉर्पोरेट करते हुए अपने बजट को रिवाइज करने की जरूरत पड़ती है। Okay, so when there is a change in the economic climate from boom through recession, the demands upon people's income become more focused. Money tends to be spent on necessary goods with little left for luxury goods and savings. अभी लॉकडाउन टाइम पर यही चला है, अधिकतर जो एक्सपेंडिचर हुआ है, मनी जो स्पेंड हुआ है वो किस पर हुआ है, सिर्फ नेसेसरी गुड्स पर हुआ है, और लग्जरी गुड्स पर बहुत कम हुआ है, और लोगों की सेविंग्स ही ज़्यादा आई है क्योंकि लोगों की इनकम बहुत, आ, कुछ सेक्टर्स को छोड़कर बाकी के सेक्टर्स में लोगों की इनकम बहुत डाउन हो गई, तो उनकी सेविंग्स पे भी नेगेटिव इफेक्ट रहा है। Okay, the lack of savings deters investment and with the result that plans have to be modified if they are to be realistic targets. Economic factors could be local, national or international and include global factors such as the banking crisis and its ongoing impact on the world economics. ठीक है, इकोनॉमिक फैक्टर हम सिर्फ ये नहीं कह रहे कि आ, सिर्फ लोकल ही होना चाहिए, ये लोकल भी हो सकता है, नेशनल भी हो सकता है और इंटरनेशनल हो सकता है, इंक्लूडिंग ग्लोबल फैक्टर्स। कई बार क्या होता है, किसी कहीं एक क्राइसिस आया है, फॉर एग्जांपल किसी फॉरेन कंट्री में आया है, लेकिन उसका इम्पैक्ट भी हमारी कंट्री पर आता है अगर हमारा उस कंपनी से कंटिन्यूसली ट्रेड रिलेशंस अच्छे रहते हैं तो।
ठीक है। सो, अभी का जो ये कोरोना वाला फैक्टर है, जो कोरोना फैक्टर जो आया है, जिसकी वजह से all over the world maximum countries में लॉकडाउन रहा है, तो ये तो पूरा ग्लोबल और इंटरनेशनल फैक्टर्स रहे हैं। ये सारे फैक्टर्स ने आ, हमारे ऑर्गेनाइजेशन को इम्पैक्ट किया है। सो ये इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं। अगर इनमें कोई चेंजेस आते हैं तो उन चेंजेस की वजह से हमें अपने बजट में भी चेंज करने की जरूरत पड़ती है। Okay, now next is technological change. अब टेक्नोलॉजिकल चेंजेस से तो आप बहुत अच्छे से अवेयर हैं। uh, इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, जैसे पहले हमारे क्या चलते थे, टाइपराइटर चलते थे। ओके, अब टाइपराइटर क्या हो गए, जैसे ही कंप्यूटर आया ये क्या हो गए हमारे ऑब्सोलीट हो गए। ओके ओके, फिर जब कंप्यूटर आया तो हमारे पहले बड़े साइज के कंप्यूटर थे, अब ये बड़े साइज के कंप्यूटर थे, अब इसके बाद में हमारे क्या हो गए, छोटे साइज के आईपैड आ गए, लैपटॉप्स आ गए। तो कंप्यूटर्स में भी नए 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 वर्जन आ रहे हैं। तो जो हमारा अब इतना जल्दी हमारा चेंज आ रहा है, या अगर हम फ़ोन में भी देखें तो पहले हमारे पास छोटे फ़ोन आते थे, अब हमारे पास स्मार्टफोन, एंड्रॉयड और ये सारे फ़ोन्स आ रहे हैं और इनमें भी कंटिन्यूसली चेंजेस आ रहे हैं। तो इतनी जल्दी जल्दी टेक्नोलॉजी में चेंजेस आ रहे हैं जिसकी वजह से हमारे जो प्रोडक्ट्स हैं वो जल्दी जल्दी उनकी जो लाइफ साइकिल है वो बहुत शॉर्ट होती जा रही है। ओके, और ऑब्सोलीट हुए जा रहे हैं। तो आज अगर जैसे हमारा ऐसा प्रोडक्ट है जो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है, फॉर एग्जांपल मोबाइल फ़ोन है, तो जैसे ही टेक्नोलॉजी में चेंज होगा उसका सीधा इम्पैक्ट किस पर पड़ेगा, हमारे प्रोडक्ट पर पड़ेगा, उसकी डिमांड पे पड़ेगा। ओके, और अगर ऐसा कोई टेक्नोलॉजी में चेंज आ रहा है और उसका इम्पैक्ट हमारे डिमांड में या फिर किसी और चीज़ में पड़ रहा है या फिर सपोज कॉस्टिंग पे पड़ रहा है, तो हमें इसका uh, जो चेंजेस है उसको हमारे किस में इनकॉर्पोरेट करने की ज़रूरत पड़ती है, बजट में इनकॉर्पोरेट करने की ज़रूरत पड़ती है। So when plans are made they are based upon the use of certain methods and equipments. हमने जब बजट बनाया तब जो अवेलेबल टेक्नोलॉजी थी या जो हमारे मेथड्स थे, इक्विपमेंट्स थे, उसके बेसिस पर बनाया। जैसे ही टेक्नोलॉजी एडवांस हुई, older methods are proven to be inefficient with the result that decisions are taken to update the operation. ठीक है, कोई मशीनरी है अभी हम यूज कर रहे हैं, पता चला कि अब टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हो गया, अब ये मशीनरी को हमें चेंज करने की जरूरत है, तो वो जब हम चेंज करेंगे तो उसकी वजह से हमारी कॉस्टिंग या जो भी है इंक्रीज होगा, उसका इम्पैक्ट हमें अपने बजट में लेने की जरूरत पड़ेगी। As a consequence the aspects of the budgets and plans which related to the old method are no longer relevant. Revised plans must now be drawn up on the basis of the new technology. Okay. Then legal changes. अब लीगल चेंजेस क्या है, बहुत बार गवर्नमेंट के लॉज चेंज हो जाते हैं, ठीक है, uh, तो वो जो लीगल चेंजेस आते हैं उसका सीधा असर अगर हमारी ऑर्गेनाइजेशन उसी सेक्टर में है तो उसका सीधा इम्पैक्ट हमारे, अ, इंडस्ट्री पे पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल सपोज गवर्नमेंट ने कोई एक रूल निकाल दिया, अ, ज्वेलरी इंडस्ट्री को लेकर या फिर एजुकेशन इंडस्ट्री को लेकर, ठीक है, तो उन्होंने कोई अगर लॉ बना दिया उससे रिलेटेड, तो उस सेक्टर पर असर आएगा, उसकी वजह से जो हमने बजट बना रखे हैं हमारा वो बजट चेंज हो जाएगा। So when plans are made, they are based on the current legal framework and known changes to this are also factored in over time. However, changes to the legal framework can cause information that is used when pulling budgets together to become redundant. ठीक है, सो लीगल फ्रेमवर्क में किसी भी तरह का चेंज आ रहा है और वो वाली इंफॉर्मेशन भी हमारे बजट को चेंज करने के लिए जरूरी होती है। जैसे कि for example, and this might be government introducing legislation that bans fast food from being advertised during the intervals between children's TV programs. अब हम लोग क्या कर रहे हैं, देखिए चिल्ड्रन के टीवी प्रोग्राम्स चल रहे हैं, उसमें अगर हम फास्ट फूड दिखाते हैं बच्चे, अ, इंप्रेस होते हैं और हमारा प्रोग्राम अच्छे से, अ, हमारे बिजनेस के लिए एडवर्टाइजिंग पॉलिसी है। बट अगर अब गवर्नमेंट ने रूल बना दिया कि फास्ट फूड का एडवर्टाइजमेंट्स चिल्ड्रन के जो टीवी प्रोग्राम्स हैं उनके बीच में आप नहीं दिखाएँगे, या उन्होंने लॉ बना दिया, बैन कर दिया उसको, अब क्या होगा, अब आप किड्स जो आप हैं वो फास्ट फूड का नहीं देखेंगे, इसका सीधा इम्पैक्ट हमारे ऑर्गेनाइजेशन की सेल पे पड़ेगा। तो अब ये वाला जो चेंज है इस फैक्टर को ध्यान में रखते हुए हमें अपने बजट को भी रिवाइज करने की जरूरत पड़ेगी। Other factors, note that while a PESTEL analysis can be very useful to identify drivers of change in the industry. So what is PESTEL analysis? देखिए अभी जो हमने करा वो पेस्टल एनालिसिस था। पेस्टल एनालिसिस मतलब P यानी political, E economical, S social, T यानी टेक्नोलॉजिकल, E यानी एनवायरमेंटल एंड L यानी लीगल। तो अभी जो हमने ये फैक्टर्स देखे हैं ये सारा क्या था, पेस्टल एनालिसिस शॉर्ट फॉर्म में ये सारे, अ, फैक्टर्स का। सो, जब हमने पेस्टल एनालिसिस किया, पेस्टल एनालिसिस यानी political, economical, social changes, technological changes, environmental and legal changes, इन सारे चेंजेस का एनालिसिस कर लिया, उनकी जो एनालिसिस की वजह से जो चेंजेस आ रहे थे उन चेंजेस को जब हमने बजट में डाल दिया, it is very useful to identify drivers of change in the industry, but it does not automatically, automatically detect all factors that cause uncertainty. देखिए पेस्टल एनालिसिस से हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिल जाती है पॉलिटिकल चेंजेस के लिए, social, economical, technical, technological, एनवायरमेंटल, लीगल, इन सब के लिए इंफॉर्मेशन मिल जाती है। लेकिन ये कहना कि बजट में जो चेंजेस करने हैं वो सारी की सारी इंफॉर्मेशन इनसे मिल जाए, ऐसा नहीं होता। कुछ ऐसी भी इंफॉर्मेशन है जिसके लिए हमें अदर फैक्टर्स भी देखने होते हैं। पेस्टल एनालिसिस के अलावा अदर फैक्टर्स जैसे कि competitive factors such as activities of rivals, कितना कॉम्पिटिशन चल रहा है, आपका जो कॉम्पिटिटर्स है वो क्या पॉलिसी ला रहा है, एडवर्टाइजिंग पॉलिसी अपनी कॉस्ट रिड्यूस कर रहा है या सेलिंग प्राइस, प्राइसिंग उसकी पॉलिसी क्या आ रही है, इन सब फैक्टर्स का इम्पैक्ट या जो भी डिसीजन आपका कॉम्पिटिटर ले रहा है या फिर कितने कॉम्पिटिटर्स आपके सेक्टर में आ रहे हैं, कंपटीशन इंक्रीज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, इस सब का इम्पैक्ट हमारे बजट पे पड़ता है। ठीक है, प्रोडक्ट की डिमांड और उसकी कॉस्ट पे पड़ता है और अल्टीमेटली हमें अपने बजट में चेंज की जरूरत होती है। ओके, एंड एक और फैक्टर है जिसका होता है वो होता है stakeholder factors. Suppose such as increase pressure from trade unions, unions to initiate change. For example आपके ट्रेड यूनियंस ने स्ट्राइक कर दी या उन्होंने डिमांड कर दी, प्राइस इंक्रीज की, वेजेस इंक्रीज की, या अदर स्टेक होल्डर्स आपके शेयर होल्डर्स की uh, कुछ एक्सपेक्टेशंस इंक्रीज हो रही है, या अदर uh, जैसे आपके एम्प्लॉयज़ हैं, आपके क्रेडिटर्स हैं, डेटर्स हैं, उनकी किसी की uh, में कोई चेंजेस आ रहे हैं, तो इन सब चेंजेस का असर हमारे बजट पे पड़ता है। ओके, सो ये अदर फैक्टर्स हैं। तो ये सारे फैक्टर्स हैं जो हमारे बजट को इम्पैक्ट करते हैं, जिनकी वजह से हमारे अपने बजट को चेंज करने की जरूरत पड़ती है। कौन-कौन से फैक्टर्स हैं? वंस अगेन, सबसे पहला तो पेस्टल एनालिसिस, यानी मैक्रो इकोनॉमिक लेवल के जो फैक्टर्स हैं, पॉलिटिकल चेंज में आ रहा है, social change, economical, technological, environmental, legal, तो ये सारे फैक्टर्स की वजह से जो चेंज आ रहा है उनकी वजह से क्या करना पड़ रहा है, हमें अपने आ, बजट में चेंज करना पड़ेगा। ओके, इसके अलावा अदर फैक्टर्स है जहाँ से जैसे कि कॉम्पिटिशन्स, अगर कॉम्पिटिटर्स क्या पॉलिसीज चेंज कर रहे हैं या कॉम्पिटिशन्स कितना इंक्रीज हो रहा है या डिक्रीज हो रहा है, उसका भी इम्पैक्ट हमारे बजट पे पड़ेगा। स्टेक होल्डर्स की जो भी डिमांड्स हैं उनके फैक्टर्स में क्या चेंजेस आ रहे हैं, तो उसका भी असर हमारे प्रोडक्ट की डिमांड पे पड़ता है और आ, सीधा असर हमारे बजट पे पड़ता है। Now describe the sources of information required for a company's cash budget. It is test your understanding 12. हमें कंपनी का एक कैश बजट बनाना है, तो बताइए हमारी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन क्या-क्या होगी। अब देखिए कैश बजट बनाना है तो कैश बजट हम कैसे बनाते हैं पहले ये पता होगा तो फिर हम सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन देखेंगे। तो कैश बजट कैसे बनता है, देखिए सबसे पहले हम हमारे पास जो ओपनिंग बैलेंस है हम वो लेते हैं, उसमें हम वेरियस रिसिप्ट्स ऐड करते हैं।
फिर हम देखते हैं कि हमारे जो पेमेंट्स हैं वो क्या-क्या हैं। मतलब सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि ओवरऑल हमारे पास कितना, आ, कैश ड्यूरिंग द ईयर, या जो भी जिस भी पीरियड का आप कैश बजट बना रहे हैं, वन मंथ का बना रहे हैं तो वन मंथ में, या ईयर का बना रहे हैं तो ईयर में कितना कैश आने वाला है, कब कब कितना कितना कैश आने वाला है, फिर कब कब किस किस तरह से हमारा पास से कैश जाने वाला है। तो ये जब हो जाता है माइनस कर देता है तो आपका क्लोजिंग बैलेंस बचता है। ओके, सो ये कैश बजट बनाने का तरीका है। तो अब आपको क्या-क्या इंफॉर्मेशन चाहिएगी, तो सबसे पहले इंफॉर्मेशन चाहिएगी कि हमारे पास रिसिप्ट्स कहाँ कहाँ से हो रही है, और देन हमें चाहिएगा कि हमारे पास पेमेंट्स कहाँ कहाँ पर कर रहे हैं, हमारे पास स्टार्टिंग में बैलेंस कितना है, आगे हमारे पास कहाँ पर कितना बैलेंस है या कितना बैलेंस रखना है। ठीक है, ये सारी इंफॉर्मेशन हमें बजट बनाने में यूज में आती है। अब रिसिप्ट्स कहाँ से होती है? रिसिप्ट्स होती है हमारी सेल्स से। फिर सेल्स में हम देखते हैं कि हमारी सेल्स कैश हो रही है या क्रेडिट हो रही है। अगर सेल्स कैश हो रही है तो ठीक है, वहाँ से हमारे पास सीधे कैश आ गया, लेकिन क्रेडिट हो रही है तो हम देखेंगे क्रेडिट में डेटर्स से जो हमारा रिसीव होने वाला है अमाउंट, उसका पैटर्न क्या है, पैटर्न क्या है उसका, कितने टाइम पीरियड में हमारे पास डेटर से अमाउंट रिलीज होने वाला है। वन मंथ में रिलीज पूरा का पूरा आने वाले कमिंग टाइम पीरियड में होने वाला है, या कुछ आ, जैसे ऐसा भी होता है कि जैसे मेरा जितना भी क्रेडिट सेल्स है उसका टेन परसेंट मेरा नेक्स्ट मंथ में होने वाला है, fifty percent next to next month में, remaining next to next to next month में। तो ये इस तरह से पैटर्न्स चलते हैं। तो क्या पैटर्न है इन कस्टमर से आने का? अदर सोर्स ऑफ इनकम क्या है जिससे हमारे पास रिसिप्ट्स हो सकती है, ठीक है, या अदर सोर्स ऑफ रिसिप्ट क्या है हमारे पास। फिर पेमेंट क्या क्या है, कब कब किस किस तरह से आपके जो सप्लायर्स है उनको आपको पे करना है, क्या उन, उन सप्लायर्स की क्रेडिट पॉलिसी क्या है, ठीक है, सप्लायर्स को पेमेंट करने की उनकी क्रेडिट पॉलिसी क्या है। इसके बाद अदर एक्सपेंडिचर क्या है जहाँ आपका पेमेंट होगा। आप जब वेजेस दे रहे हैं तो वेजेस देने की क्या आपकी पॉलिसी है, कब देना है, किस तरीके से देना है आपको। कैपिटल एक्सपेंडिचर जो आने वाले टाइम पीरियड में आप करने वाले हैं वो किस तरीके से करने वाले हैं, ठीक है। अगर आप लोन लेने वाले हैं या अमाउंट जो बोरो करने वाले हैं, जो रिसीव होने वाली है वो किस तरह से करने वाले हैं, क्या उसके लिए पॉलिसी है आपकी। या अगर आपको पेमेंट करना है लो लोन वगैरह का या अदर किसी फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन का अगर आपको पेमेंट करना है तो वो किस तरह से पेमेंट करना है। तो ये सारे फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं, ये सारी इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड होती है हमें कैश बजट बनाने में। So internal information will be required from the sales department relating to volume and estimated collection period. तो सेल्स डिपार्टमेंट आपको बता देगा कि कितना आपका वॉल्यूम होने वाला है, कितनी आपकी सेल्स होने वाली है और किस किस तरह से आप अमाउंट कलेक्ट करने वाले हैं। तो कैश बजट बनाने के लिए पहले इंफॉर्मेशन हो गई। प्रोडक्शन मैनेजर आपको बताएगा कि किस तरह से कितना मटेरियल, कितना लेबर, कितना ओवरहेड यूज में आएगा, ठीक है, ये तो प्रोडक्शन मैनेजर ने आपको सिर्फ ये बताया है कि इतना इतना मटेरियल लेबर ओवरहेड यूज में आएगा, लेकिन परचेजिंग मैनेजर बताएगा कि क्या प्राइजेस है, किस तरह की पेमेंट टर्म्स है। ओके, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर आपको बताएगा कि क्या पे रेट्स हैं, क्या बोनस पेमेंट होगा, क्या अदर ओवर टाइम रिक्वायरमेंट्स हैं। फाइनेंस ऑफिसर आपको बताएगा may forecast payment of interest, dividends, general office cost. तो ये सारी की सारी अलग-अलग डिपार्टमेंट्स आपको बताएंगे कि किस किस तरीके से आपके पास रेवेन्यू जनरेट होगा, कहाँ कहाँ आपको पेमेंट करना है। तो ये सारी हमें इंटरनल इंफॉर्मेशन मिलेगी। Then external information may be required relating to forecast, interest rates, tax rates, payment terms of tax, exchange rates, inflation etcetera. तो इंटरनल सोर्सेज से तो आपको अपना कैश बजट बनाने में हेल्प मिलेगी वेरियस डिपार्टमेंट से कि कहाँ से क्या रिसिप्ट और कहाँ से क्या पेमेंट होगा, लेकिन एक्सटर्नल सोर्स से पता चलेगा कि पेमेंट, अ, कुछ ऐसे पेमेंट्स हैं जो एक्सटर्नल सोर्स पर डिपेंड करते हैं, interest rate, exchange rate, uh, payment of terms of tax, tax rates. So ये सबसे आपको क्या मालूम पड़ेगा, अ, कि आपको अदर पेमेंट्स की टर्म्स पता चलेगी। Okay, now changing a budgetary system. Now अब अगर हमें अपने बजटरी सिस्टम में चेंज लाना है तो हमें कौन-कौन से फैक्टर्स कंसिडर करने पड़ेंगे कि अगर हम अपने बजटरी सिस्टम, फॉर एग्जांपल अभी हमारा चल रहा है टॉप डाउन या पार्टिसिपेटरी बजट चल रहा है, या हम अगर जीरो बेस्ड बजटिंग इंप्लीमेंट करना चाहते हैं, एक्टिविटी बेस्ड बजटिंग इंप्लीमेंट करना चाहते हैं, तो अगर हम अपना बजटरी सिस्टम चेंज करना चाहते हैं तो हमें किन-किन फैक्टर्स का ध्यान रखने की जरूरत है। So a change in the budgetary system could bring about improved planning, control and decision making. However, before a change is made, the following issues should be considered. तो बजट सिस्टम में अगर हम चेंज लाएंगे तो हमारी प्लानिंग भी इंप्रूव हो सकती है, control and decision making process भी इंप्रूव होगा, लेकिन ये फैक्टर्स हमें ध्यान रखने होंगे। कौन-कौन से factors? First factor, are suitably trained staff to implement the changes successfully. क्या हमारा स्टाफ इतना ट्रेंड है कि हम, अ, जो चेंजेस लाने वाले हैं वो चेंज इंप्लीमेंट कर सके सक्सेसफुली? सब, सब, अ, क्योंकि देखिए अभी हमने देखा अगर हम जीरो बेस्ड बजटिंग यूज करना चाहते हैं या एक्टिविटी बेस्ड बजटिंग में शिफ्ट करना चाहते हैं तो हमें एक ट्रेंड स्टाफ की जरूरत है। तो क्या हमारा स्टाफ इतना ट्रेंड है, उसमें वो एक्सपर्टीज है कि वो सक्सेसफुली वो चेंज इंप्लीमेंट कर सके। Second, will changing the system take up management time which should be used to focus on strategy. So अगर हम सिस्टम चेंज कर रहे हैं तो देखिए इस सिस्टम आप पूरा एक अपना बजट का सिस्टम अगर चेंज कर रहे हैं तो उसके लिए आपको, अ, सिर्फ लोअर लेवल पे नहीं होगा, आपको हायर लेवल का भी फुल फोकस और उनका अटेंशन चाहिए, क्योंकि एक पूरा सिस्टम अगर आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन में चेंज करना चाहते हैं तो इसके लिए टॉप मैनेजमेंट का इन्वॉल्वमेंट बहुत रिक्वायर्ड है। ओके, सो आपका जो टॉप मैनेजमेंट है जो स्ट्रेटेजी बनाने में लगा हुआ है, जो स्ट्रेटेजी पे फोकस कर रहा है, क्या उसके पास इतना टाइम है कि, अ, वो अपना ध्यान, अपना अटेंशन बजटरी सिस्टम चेंज करने में लगा सके। तो हमें वो भी फैक्टर ध्यान रखना पड़ेगा कितना टाइम वो इन्वॉल्व कर सकता है। Then all staff involved in the budgetary process will need to be trained in the new system and understood the procedure to be followed in changing to the new approach. A lack of participation and understanding builds resistance to change. अब देखिए, अभी हमारा सपोज चल रहा है टॉप डाउन, अब हम पार्टिसिपेटरी बजट की तरफ जा रहे हैं, या हमारा अभी इंक्रीमेंटल बजट वाला सिस्टम चल रहा है तो पूरा हमारा स्टाफ उसके यूज टू है। अब हम बिल्कुल अपना चेंज कर रहे हैं, सपोज एक्टिविटी बेस्ड बजटिंग लेकर आ रहे हैं, तो, अ, जब भी हम कोई नई चीज़ इंप्लीमेंट करते हैं, अगर जो, अ, हमारा जो स्टाफ है वो यूज टू है इंक्रीमेंटल बजट के लिए, अब हम एक्टिविटी बेस्ड ला रहे हैं या जीरो बेस्ड बजटिंग इंप्लीमेंट करने जा रहे हैं, तो स्टाफ उसके लिए रेजिस्ट कर सकता है। तो इसके लिए उन्हें प्रॉपर ट्रेनिंग देने की ज़रूरत है, उनको प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग देने की ज़रूरत है कि किस तरह से ये बजटरी सिस्टम उनके लिए, अ, और यूजफुल होगा, उनकी ग्रोथ के लिए यूजफुल होगा, ऑर्गेनाइजेशन की ग्रोथ के लिए यूजफुल होगा। तो उनको प्रॉपर ट्रेनिंग और इस चीज़ की प्रॉपर नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग सब देने की ज़रूरत है। अगर ये सब प्रॉपर नहीं उनको इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि जो नया बजटरी सिस्टम चेंज हो रहा है ये इनके परफॉर्मेंस मेजरमेंट को और अच्छा करेगा या फिर उनकी ग्रोथ के लिए और अच्छा है, ऑर्गेनाइजेशन की ग्रोथ के लिए अच्छा है, आ, तब तक वो क्या करेंगे, इसके लिए रेसिस्ट करेंगे। तो उनको प्रॉपर ट्रेनिंग की ज़रूरत है, प्रॉपर नॉलेज देने की ज़रूरत है। तो हमें जब भी एक बजटरी सिस्टम चेंज करना है तो इस फैक्टर को भी ध्यान में रखना जरूरी है, क्योंकि अल्टीमेटली इम्प्लीमेंट जिस, अ, लेवल को करना है, जो स्टाफ है लोअर और ऑपरेशनल और मिडिल लेवल स्टाफ है, उन्हीं को इम्प्लीमेंट करना होता है बजट, तो उनको कॉन्फिडेंस में लेना, उनका पार्टिसिपेशन उस बजट में इन्वॉल्व करना बहुत जरूरी होता है। All cost of the system change, for example new system cost, training cost should be evaluated against the perceived benefits, यानी कि हमें कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करना चाहिए। ऐसा ना हो कि हम न्यू बजट इंप्लीमेंट करें विदाउट कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस किए और बाद में जाके हमें पता चलता है कि हमने एक्टिविटी बेस्ड या जीरो बेस्ड बजटिंग करी, बहुत ही कॉस्टली हो गया और जो बेनिफिट्स आ रहे हैं वो बहुत कम, तो अल्टीमेटली हमारा बजट, अ, हायर हो गया। सो, हमें कोशिश करनी चाहिए कि इस तरह की सिचुएशन ना आए, तो cost benefit analysis new budgetary system implement करने से पहले या चेंज करने से पहले हमें कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस कर लेना चाहिए। So all cost of the system change, for example new system cost, training cost should be evaluated against the perceived benefits. Benefits may be difficult to quantify and therefore a rigorous investment appraisal of the project may be difficult to prepare.
Now test your understanding 13, एक क्वेश्चन है, देखते हैं। A large holiday complex currently uses incremental budgeting but is concerned about its very high proportion of overhead cost and is considering changing to an activity based budgeting system. Okay, अभी इंक्रीमेंटल चल रहा है उनका, high proportion of overhead cost है और वो एक्टिविटी बेस्ड बजटिंग सिस्टम लेने जा रहे हैं, करने जा रहे हैं, उस पर चेंज करना चाहते हैं। Demand follows a fairly predictable seasonal pattern. Discuss the issues that should be considered before changing to a new budgetary system. अब इंक्रीमेंटल से अगर वो एक्टिविटी बेस्ड बजटिंग सिस्टम में चेंज करना चाहते हैं, मूव करना चाहते हैं, तो कौन-कौन से फैक्टर्स उनको ध्यान में रखने होंगे, चलिए देखते हैं। सो एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग में सबसे पहले देखिए, सबसे पहले हमें ध्यान रखना पड़ता है कि एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग, अ, किस तरह की ऑर्गेनाइजेशन के लिए सुटेबल है। तो ये हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में भी डिस्कस किया था और जब हमने, अ, चैप्टर 4 पढ़ा था स्पेशलिस्ट कॉस्ट, तो हमने ये वहां पर भी डिस्कस किया है। तो जस्ट एक ओवरव्यू, किस कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के लिए ज़्यादा यूजफुल है, जहां पर हाई प्रोपोर्शन ऑफ ओवरहेड हो, ठीक है, फिर ओवरहेड में अधिकतर नॉन वॉल्यूम रिलेटेड एक्टिविटीज हो, क्योंकि ये यूजफुल वही है जहां नॉन वॉल्यूम रिलेटेड एक्टिविटीज है। अगर वैल्यू एडेड एक्टिविटीज हैं या जैसे वॉल्यूम रिलेटेड एक्टिविटीज हैं तो फिर, अ, वहां पर ये इतना यूजफुल नहीं होता है। और वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स हो, क्योंकि अगर एक या दो प्रोडक्ट्स ही बनाती है तो फिर, अ, एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग यूजफुल नहीं होती है, ठीक है। तो और ये स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन पे भी नहीं, क्योंकि बहुत कॉस्टली हो जाती है, लार्ज ऑर्गेनाइजेशन में होना चाहिए। तो देखिए ये लार्ज ऑर्गेनाइजेशन है, ओके, लार्ज हॉलीडे कॉम्प्लेक्स है, यहाँ पर high, uh, amount proportion of overhead cost है, ठीक है। तो ये दो तो यहाँ पर चीजें हो रही है एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग के लिए। अब हमें क्या करना होगा, ओवरहेड का एनालिसिस करना होगा और देखना होगा कि उसमें कौन-कौन सी एक्टिविटीज नॉन वॉल्यूम रिलेटेड है। So an analysis of overhead should be carried out to determine the proportion that have identifiable cost drivers which differed from the normal volume related cost drivers which may be used when carried out incremental budgeting. तो वॉल्यूम रिलेटेड अगर एक्टिविटीज हैं और उस तो और उसके कॉस्ट ड्राइवर वॉल्यूम रिलेटेड है तो वो तो हम इंक्रीमेंटल बजटिंग में ही, अ, उसके लिए बेस्ट है। अगर नॉन वॉल्यूम रिलेटेड एक्टिविटी है तो हमें पहले वो आइडेंटिफाई करनी पड़ेगी, उनके लिए सूटेबल कॉस्ट ड्राइवर्स आइडेंटिफाई करने पड़ेंगे, ठीक है। सो, हमें ओवरहेड का एनालिसिस करना पड़ेगा, सूटेबल कॉस्ट ड्राइवर आइडेंटिफाई करने पड़ेंगे for non volume related activity, क्योंकि वॉल्यूम रिलेटेड एक्टिविटी है तो उसके लिए तो कॉस्ट ड्राइवर वॉल्यूम हो गया है।
If a substantial volume of overhead is non-volume related, then implementing ABB may lead to more accurate planning and control. तो अगर हमारे नॉन वॉल्यूम रिलेटेड एक्टिविटीज जो हैं वहाँ ओवरहेड सब्सटेंशियल है, यानी बहुत ज़्यादा प्रोपोर्शन है ओवरहेड्स का, तब हमें एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग अप्लाई करनी है, क्योंकि एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग ज़्यादा एक्यूरेट प्लानिंग और कंट्रोल लेकर आएगी। वहाँ एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग एक सुटेबल कॉस्ट, कॉस्टिंग और बजटिंग मेथड है। Issues which should then be considered, और अगर ऐसा है तो हमें कौन-कौन से इश्यूज का ध्यान रखना होता है। तो द डेवलपमेंट और purchase of suitable computer system to support an ABB process. तो सबसे पहले हमें एक computer system, suitable computer system चाहिएगा और डेवलप करना पड़ेगा या परचेज करना पड़ेगा, किसके लिए? एक्टिविटी बेस्ड बजटिंग के लिए। जो नॉर्मल वाला है, इंक्रीमेंटल वाला है, वो वाला हमारा, अ, एक्टिविटी बेस्ड बजटिंग में यूज नहीं आएगा। उसके लिए हमें एक, अ, प्रॉपर एडवांस और इस तरह का हमें, अ, चाहिए सिस्टम जो कि एक्टिविटी बेस्ड बजटिंग को, अ, के लिए सुटेबल हो, उसको सपोर्ट करें। स्टाफ को ट्रेनिंग देनी पड़ेगी, क्योंकि देखिए दोनों एक डिफरेंट अप्रोच है, इंक्रीमेंटल अलग है और एक्टिविटी बेस्ड अलग है, तो हमें स्टाफ को प्रॉपर ट्रेनिंग देनी पड़ेगी to operate and interpret the information produced, क्योंकि एक्टिविटी बेस्ड, आ, बजटिंग के लिए हमें डिफरेंट टाइप की इंफॉर्मेशन चाहिए, उसके लिए हमें स्टाफ को ट्रेनिंग देनी पड़ेगी। Development of an implementation plan and whether this should run in tandem with the existing process for a trial period. So, हमें, अ, किस तरीके से एक्टिविटी बेस्ड बजटिंग के प्लान को इम्प्लीमेंट करना है वो हमें देखना होगा, उसको पूरा डेवलप करना होगा। और सबसे पहले तो हमें यह कोशिश करनी पड़ेगी कि एकदम से चेंज करने की बजाय एक हमें ट्रायल लेना होगा। ट्रायल कैसे? इंक्रीमेंटल भी साथ में चल रहा है और एक्टिविटी बेस्ड बजटिंग भी आप ट्रायल के तौर पर साथ में चलाएँ। फिर जब आप देखें कि हाँ, अ, जो रेसिस्टेंस है स्टाफ का वो कम हो गया है, स्टाफ ने उसको एक्सेप्ट कर लिया है एक्टिविटी बेस्ड बजटिंग प्लान को, उसके बाद हम उसे प्रॉपरली फुली इनकॉर्पोरेट और इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। लेकिन स्टार्टिंग में हम लोगों को कोशिश करनी चाहिए, अ, एम्प्लॉयज़ के रेजिस्टेंस को दूर करने के लिए कि एक्टिविटी बेस्ड, अ, बजटिंग इंट्रोड्यूस करने से पहले स्टाफ को प्रॉपर ट्रेनिंग दे दें और साथ में ट्रायल के लिए इंक्रीमेंटल बजट जो हमारा चल रहा है उसी के साथ में चलाएँ। एक बार जब स्टाफ समझ जाए, अंडरस्टैंडिंग आ जाए, यूज टू हो जाए, देन हम उसे प्रॉपरली इंप्लीमेंट कर दें। सो, ये कुछ फैक्टर्स हैं जो हमें एक्टिविटी बेस्ड बजटिंग इंप्लीमेंट करते हुए ध्यान रखने चाहिए। सबसे पहले हमें देखना होगा कि जो ओवरऑल, ओवरहेड है उसमें कितने नॉन वॉल्यूम रिलेटेड एक्टिविटीज हैं। नॉन वॉल्यूम रिलेटेड एक्टिविटीज हमें जब पता चल गई, फिर हमें क्या करना होगा, उसके लिए सुटेबल कॉस्ट ड्राइवर आइडेंटिफाई करना होगा। एक बार हमने सुटेबल कॉस्ट ड्राइवर आइडेंटिफाई कर लिया उसके लिए, उसके बाद हमें क्या करना होगा, एक्टिविटी बेस्ड बजटिंग को सपोर्ट करने के लिए प्रॉपर कंप्यूटर सिस्टम या तो डेवलप करना होगा या फिर बाय करना होगा। स्टाफ को प्रॉपर ट्रेनिंग देनी होगी और उनको पूरा अंडरस्टैंडिंग देनी होगी कि किस तरह से एक्टिविटी बेस्ड बजटिंग वर्क करता है और किस तरह से यूजफुल रहेगा। देन ट्रायल के लिए हम एग्जिस्टिंग बजटरी सिस्टम है उसके साथ ही उसको चलाएं, और एक बार जब स्टाफ उसके लिए पूरी तरह से रेडी हो जाए, उसको समझ जाए, ट्रेंड हो जाए, देन उसको प्रॉपरली इम्प्लीमेंट करें। ओके, सो ये हमारा कुछ सिस्टम था एक्टिविटी बेस्ड बजटिंग कि अगर हमें आ, ये इंट्रोड्यूस करना है या न्यू बजटरी सिस्टम इंट्रोड्यूस करना है तो हमें किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट होगी और किस तरह से हम अपना बजटरी सिस्टम चेंज कर सकते हैं, राइट। सो आज हम इतना ही करेंगे। Thank you.